हेलो उस्चोरा हम लोग देखने है कि किसी क्या सकते है हमारे वाट 대ंट कि उस्परिज़ यह तरहता है का। सबसे पहले हम लुग को डारिव्ट करेंगे मत्ताब दीए बाई shape फिर db by dx और dc by dx ठीक है और बाकि सब सेम d e f g h r फिर प्लस में पहला रो हमारा सेम रहेगा a b c derivative होगा second row का मतलब derivative of d और d e by dx और df by dx यहाँ पे g h r ठीक है और इसी दरीके सब आपके पास होगा third column का तो पहले third row का तो पहले अबर दो जो हमारे पास row है वो हमारे बहुत रहेंगे d e f और इसके बाद फिर d of g फिर d of h फिर d of r इस तरीके से हम लोग च्या कर सकते हैं किस ही भी determinant का ठीक है ला तो इसके बेस पे हम लोग कुस्सन देख लेते हैं जासे हमालो महरे पास ये कुस्सन है एक डिर्मेंट रहरा पार डेल्टा मझ करेंगे डेल्टा व्ठी तो क्या हो जाएगा पहले डेट्रिमेंट में मतलब F-X, G-X, H-X बाखी यह सब सेम L, M, N, P, Q, R next वाले में हमारे पास पहला सेम रहेगा F-X, G-X, H-X और L का डिरिटी 0 M का 0, N का 0 second row का डिरिटी किया है बाखी P, Q, R same फिर next में हम लोग क्या करेंगे first और second row same G-X, H-X और यहाँ पर L, M, N और यहाँ पर third row का डिरिटी मतलब P, Q, R का तीनों का डिरिटी हो गया 0 अब आपको पता होगा कि अगर किसी डिरिटरेंट में किसी भी एक row या कॉलम के सारे element 0 होता है तो वो क्या होता है 0 तो यह हमारे पास 0 हो गया और यह भी हमारे पास 0 हो गया तो इसका answer आगया F-X G-X H-X और L, M, N और P, Q, R यह इसका हमारा final answer आगया ठीक है